नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा एक Photograph को लेकर चल रहे डिप्लोमेटिक इंसिडेंट के बारे में। हाल ही में IRAN की सरकार ने यूनाइटेड किंगडम और RUSSIA के राजदूतों को तलब किया है, उन्हें दोनों को बुलाया गया है और रेप्रिमांड किया है, यानी कि इन दोनों को एक तरह से डांटा गया है कि आपने ये Photograph क्यों खींचा, इस फोटो को लेकर इतनी प्रॉब्लम क्यों हुई है, इसी को हम समझेंगे। इसका हिस्ट्री से लेना देना है, इसीलिए मैं इसको डिस्कस कर रहा हूं। कोई रैंडम Photograph नहीं है, सेल्फी नहीं है, it's a very important historical photograph. 11 अगस्त को तेहरान स्थित रशियन दूतावास ने एक Photograph को ट्वीट किया। इसमें RUSSIA के एम्बेसडर और UK के नवनियुक्त एम्बेसडर, दोनों IRAN में जो तैनात हैं, ये दोनों कुर्सी पर बैठे हैं और बीच वाली एक कुर्सी खाली है और ये रिक्रिएट कर रहे हैं tehran conference को जो 1943 में ऑर्गेनाइज करी गई थी। तो इनका मकसद तो एक World War 2 के समय की ऐतिहासिक कॉन्फ्रेंस को रिक्रिएट करना था, यानी उसी की तरह फोटो खिंचवाना था एग्जैक्टली उसी लोकेशन पर। लेकिन ये Photograph इन्हें काफी भारी पड़ गया क्योंकि IRAN के लोग, IRAN की सरकार और कई सारे मंत्री इसको लेकर बहुत नाराज हो गए। IRAN के फॉरेन मिनिस्टर का आप यहां पर ट्वीट पढ़ सकते हैं कि ये बहुत ही इनअप्रोप्रिएट पिक्चर है, ये 1941 या 1943 नहीं चल रहा है, ये 2021 का साल है और विदेशी शक्तियां IRAN का भविष्य तय नहीं कर सकती। लेकिन कॉन्फ्रेंस के फोटो में ऐसी प्रॉब्लम क्या है, यही हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप Unacademy ऐप पर मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो इस आईडी पर मुझे वहां फॉलो कर सकते हैं और इस लेक्चर का पीडीएफ आपको Pathfinder के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक नीचे पहले कमेंट में आपको दिया गया है। अब इस पूरे मामले को समझने के लिए आपको IRAN के 20वीं सदी के इतिहास को जानना होगा। इससे पुराना इतिहास मैं आपको नहीं बताऊंगा, चिंता मत करो, IRAN का बहुत लंबा इतिहास है, उसको हम डिटेल में जान ही नहीं सकते 10-15 मिनट में। अभी आप बस इतना याद रखो कि एटीन्थ सेंचुरी में नादिर शाह, याद है ना आपको, जिसने दिल्ली पर हमला किया था, दिल्ली को लूट कर गया था वो, नादिर शाह की डेथ के बाद से IRAN में कोई स्ट्रॉन्ग डायनेस्टी रूल नहीं कर रही थी, कुछ ना कुछ समस्याएं चली रही थी। फाइनली World War 1 के बाद में जाकर यहां पर थोड़ी सी स्थिरता आती है और एक कजार डायनेस्टी को रिप्लेस करके रेजा खान, जो कि एक मिलिट्री ऑफिसर थे, ये IRAN को रूल करना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये एक नई डायनेस्टी स्थापित हो जाती है यहाँ पर। तो रेजा खान जो है आगे चलकर ये रेजा शाह बन जाएंगे। इन्होंने IRAN का इकोनॉमिक डेवलपमेंट स्टार्ट किया। IRAN में ऑयल डिस्कवर हुआ था उसी समय, तेल की डिस्कवरी हुई थी, तो इन्होंने दूसरे देशों के साथ भी डील करना स्टार्ट किया, यहाँ से ऑयल एक्सपोर्ट शुरू किया गया। अब IRAN ने उस वक्त जर्मन एम्पायर से अच्छे रिश्ते बना रखे थे क्योंकि इन्हें लगता था कि RUSSIA और ब्रिटेन जो दोनों ग्रेट गेम में इन्वॉल्व थे, ये IRAN के लिए अच्छे मंसूबे नहीं रखते हैं, जो काफी हद तक ठीक भी थी बात। तो इसीलिए इन्होंने जर्मनी से अपने रिश्ते ज्यादा अच्छे बनाए क्योंकि इनको लगता था कि जर्मनी का कोई इंपीरियलिस्ट एम्बिशन नहीं है, यानी कि जर्मनी यहां हमें कॉलोनाइज करने नहीं आएगा, तो हम इनके साथ एक अच्छी साझेदारी निभा सकते हैं। लेकिन World War 2 के समय क्या होता है कि जर्मनी एक तरफ है और UK, सोवियत यूनियन एक तरफ है।
ऐसे में IRAN के सामने एक परेशानी खड़ी हो जाती है। UK और सोवियत यूनियन लगातार IRAN पर दबाव बनाते हैं कि आप क्यों जर्मनी का सपोर्ट कर रहे हो, इनके साथ अपनी इकोनॉमिक डीलिंग्स कम कर दो, इनको ऑयल मत बेचो। और इसके पीछे रीजन ये दिया जा रहा था कि देखो कैसी एंटी सेमाइटिक ये गवर्नमेंट है, जो बात बिल्कुल ठीक थी। IRAN भी नाजी गवर्नमेंट के एंटी सेमाइटिज्म को सपोर्ट नहीं करता था। इनफैक्ट IRAN की एम्बेसी ने तो कई ज्यूज की जान भी बचाई थी, उन्हें नागरिकता देकर IRAN स्मगल करके। लेकिन फिर भी IRAN जर्मनी को इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहा था, दोनों के बीच में जो रिश्ते थे वो बने रहे। ऐसे में ब्रिटेन और सोवियत यूनियन ने कहा कि रेजा खान की जो सरकार है ये नहीं चलने दे सकते हम, ये प्रो नाजी सरकार है। देखो अल्टीमेट लक्ष्य कोई नाजीज्म नहीं था, इन्हें चाहिए था ऑयल, क्योंकि RUSSIA को ऑयल सप्लाई की आवश्यकता थी, युद्ध छिड़ चुका था और इन्हें पता था कि अगर ऑयल फील्ड्स सिक्योर नहीं है तो लड़ाई में लंबे समय तक ये टिक नहीं पाएंगे। ब्रिटिश ने रेजा खान को एक अल्टीमेटम दिया कि आप जर्मनी के साथ सारे रिश्ते खत्म कर दो, जर्मन नागरिकों को अपने देश से बाहर निकाल दो, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। रेजा खान ने से करने से मना कर दिया, तो इनको आक्रमण करने का बहाना मिल गया। तो अल्टीमेटली सोवियत यूनियन और ब्रिटिश किंगडम ने अपने नाइनटीन्थ सेंचुरी ग्रेट गेम को एक तरह से आगे बढ़ाते हुए IRAN पर हमला किया। यहाँ नॉर्थ से सोवियत यूनियन और इधर साउथ से ब्रिटिश इंडिया की तरफ से हमले किए गए और जितने भी ऑयल फील्ड्स हैं उनको सिक्योर किया जाता है। तो इसको कहते हैं हम Anglo Soviet invasion of Iran. आपने शायद इसका कभी नाम भी नहीं सुना होगा क्योंकि World War 2 की हिस्ट्री में अक्सर ये चैप्टर ग्लॉस ओवर कर दिया जाता है, मतलब इसको डिटेल में कोई नहीं पढ़ाता है क्योंकि ये बहुत ही चालाकी भरा इन्वेजन था। इसको ब्रिटिश चाहते ही नहीं थे कि ज़्यादा पब्लिसिटी मिले, तो उस वक्त भी इसे ज़्यादा पब्लिसाइज नहीं किया गया। लेकिन सोवियत यूनियन और ब्रिटिश ने IRAN पर हमला करके देश को अपने अपने हिस्सों में बांट लिया और इस हमले के दौरान ब्रिटिश इंडियन आर्मीज का इस्तेमाल किया गया था। तो जो यहाँ पर सैनिक लड़ रहे थे वो लगभग सभी भारतीय थे, मतलब ब्रिटिश वाली साइड से लगभग सभी इंडियन सोल्जर्स यहाँ पर शामिल थे। अगस्त और सितंबर 1941 में चलाए गए इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन काउंटेनेंस। काउंटेनेंस शब्द का क्या मतलब होता है? एक चेहरे का एक्सप्रेशन। तो इन्होंने अपने चेहरे का एक्सप्रेशन बिल्कुल भी ना बदलते हुए अंग्रेजों ने IRAN पर हमला कर दिया। और आप देखो इन्होंने किस तरह से ऑयल फील्ड्स को डिवाइड किया। उत्तरी ऑयल फील्ड्स सभी सोवियत यूनियन के हवाले कर दिए गए और जितने भी ये दक्षिणी ऑयल फील्ड्स हैं पर्शियन गल्फ के आसपास वाले, ये ब्रिटेन ने अपने कंट्रोल में ले लिए। इस हमले से एलाइड कंट्रीज की ऑयल सप्लाई पूरी तरह से सुरक्षित हो गई। सोवियत यूनियन को पता था कि अब हमारे पास यहाँ पर ऑयल सप्लाई है, चाहे जर्मनी यहाँ तक आ जाए कैस्पियन सी के पास तक, लेकिन फिर भी वो IRAN के थ्रू ऑयल को ले सकते हैं। और दूसरी तरफ UK भी पर्शियन गल्फ के माध्यम से समुद्री रास्ते से अपनी ऑयल को सप्लाई कर रहा था यूरोपियन वॉर एफर्ट के लिए। मिलिटरीली हारने के बावजूद IRAN की सरकार अंग्रेज और सोवियट्स के साथ कोऑपरेट नहीं कर रही थी। रेजा शाह की जो सरकार है, रेजा शाह खुद अंग्रेजों के विरोधी थे, इन्होंने कोऑपरेट करने से मना कर दिया। तो सोवियत और ब्रिटिश ने मिलकर रेजा शाह को हटा दिया गद्दी से और इनके बेटे को गद्दी पर बिठा दिया गया, मोहम्मद रेजा पहलावी। दोनों के नाम मिलते जुलते हैं, कंफ्यूज मत होना। तो मोहम्मद रेजा पहलावी को 1941 में शाह ऑफ IRAN बना दिया जाता है। इन्होंने टाइटल अपने आप को दे दिया शहनशाह, और 1979 में जब तक IRAN रेवोल्यूशन नहीं होता तब तक यही गद्दी पर बैठे रहे थे। अब कहने को रेजा पहलावी का राज था, लेकिन IRAN एक गुलाम देश था World War 2 के समय, और इसी का फायदा उठाते हुए एक सिक्योर एरिया के तहत यहां पर tehran conference बुलाई गई। tehran conference होती है नवंबर दिसंबर 1943 में।
तो यहाँ पर जो तीन बड़े एलाइड कंट्रीज हैं, यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम और सोवियत यूनियन, इनकी टॉप मोस्ट लीडरशिप मिलने के लिए आई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टालिन फ्रॉम सोवियत यूनियन, ये है FDR Franklin Delano Roosevelt America के राष्ट्रपति, और ये हैं विंस्टन चर्चिल UK के प्राइम मिनिस्टर। इन तीनों एलाइड कंट्रीज के टॉप लीडर्स के बीच में वर्ल्ड वॉर सेकंड के समय तीन मीटिंग हुई थी, जिनमें से सबसे पहली थी tehran conference. तो यहाँ पर ये तीनों लीडर्स खुद आते हैं, इनकी लाइफ को बहुत रिस्क था। याद रखो कि उस समय ट्रैवल इतना सेफ नहीं था, वर्ल्ड वॉर चल रहा था पूरी दुनिया में, और हवाई जहाज भी तब इतने सिक्योर नहीं हुआ करते थे, कोई भी हवाई जहाज को रास्ते में मार गिराया जा सकता था, it was a war. But फिर भी तीनों आते हैं, यहाँ पर मिलते हैं। तेहरान के आसपास लड़ाई नहीं चल रही थी तो इनको ये काफ़ी सिक्योर लोकेशन लगी, और इन्होंने आपस में डिस्कशन किया कि क्यों ना नाजी जर्मनी के खिलाफ ईस्टर्न फ्रंट खोल दिया जाए। ईस्टर्न फ्रंट का मतलब है कि जो सोवियत यूनियन और जर्मनी के बीच का बॉर्डर है वहां पर फिर से काउंटर अटैक किया जाए। तो उस वक्त ऑलरेडी जर्मनी RUSSIA पर हमला कर चुका था, सोवियत यूनियन पर हमला कर चुका था। तो उसी पूरे प्लान के बारे में इन्होंने स्ट्रैटेजी बनाई और काफ़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, क्योंकि इन नेताओं के बीच में भी इतनी अच्छी जमती नहीं थी। आपको मैं बिल्कुल फैक्ट बता रहा हूँ, स्टालिन से ये दोनों इतने खुश नहीं थे, सबके अपने अपने एजेंडा थे, तो तीनों को मिलकर एक मंच पर लाना एक बहुत बड़ा काम था और इस मीटिंग से वो हो पाता है। World War 2 का जो एफर्ट है वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है और 43 के बाद ही अलाइड कंट्रीज को अच्छी जीत मिलनी शुरू होती है। इसी मीटिंग के दौरान ये Photograph खींचा गया था। एक औपचारिकता होती है, जब भी बड़े नेता मिलते हैं तो इस तरह की फोटोज खींची जाती हैं। तो रशियन एम्बेसी है ये बिल्डिंग जहां पर ये मीटिंग चल रही थी और तेहरान में, उसी की सीढ़ियों पर ये कुर्सी लगाकर ये फोटो खींचा गया था। अब इसी फोटो को रिक्रिएट करने के लिए इसी जगह पर ये रशियन और UK के एम्बेसडर ने ये फोटो अभी कुछ दिन पहले खींचा। सेम कुर्सियां उन्होंने यहाँ पर इस्तेमाल करी, पता नहीं कैसे सर्वाइव कर गई 70 सालों तक, बट जो भी है एक कुर्सी यहाँ पर आपको खाली मिलेगी। तो यूएस का एम्बेसडर यहाँ पे मौजूद नहीं है because there is no US embassy in Iran. America की कोई एम्बेसी नहीं है तेहरान में 1979 के बाद से। अब IRAN को इस पर गुस्सा क्यों आया? आपको लग रहा होगा एक सिंपल सा फोटो है। देखो, जब ये कॉन्फ्रेंस हो रही थी, tehran conference, तो पहली बात तो IRAN की सरकार को बताया ही नहीं गया था कि इतनी इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस हो रही है इस देश में। और उसी समय IRAN में एक बहुत बड़ी फेमाइन चल रही थी, भुखमरी थी, देश में लोग मर रहे थे, लेकिन UK और सोवियत यूनियन जो IRAN को ऑक्यूपाई कर रहे थे, इन्होंने लोगों की मदद के लिए कुछ नहीं किया। सारा अनाज जो है वो वॉर एफर्ट के लिए यूरोप में सेनाओं को भेजा जा रहा था। बिल्कुल जो भारत में बंगाल की स्थिति थी वही उस वक्त IRAN की स्थिति थी। लोग भूखे मर रहे थे, इन्फ्लेशन था, कीमतें बढ़ रही थी खाने पीने की चीज़ों की। IRAN की जनता त्राही त्राही चिल्ला रही थी इस ऑक्यूपेशन के दौरान, और ना तो उनके शाह उनकी मदद कर पा रहे थे, ना ही ये UK और सोवियत यूनियन ऑक्यूपायर कंट्रीज ने इनकी कोई मदद करी। हालांकि इस tehran conference में इन देशों ने यह भी डिसाइड कर लिया कि हम वर्ल्ड वॉर के बाद में IRAN को आज़ादी दे देंगे, हमें ऑयल की इतनी आवश्यकता नहीं पड़ेगी और हम IRAN को इंडिपेंडेंस दे देंगे। लेकिन उस वादे से भी ये मुकर गए। सोवियत यूनियन कई सालों तक IRAN से बाहर नहीं निकला था, हालांकि अल्टीमेटली वो बाहर चले गए, लेकिन काफ़ी टाइम लगाया उन्होंने। और जब इन्होंने IRAN को अकेला छोड़ दिया तो IRAN में क्या होता है कि एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार आती है। उस सरकार ने यह निर्णय लिया कि ऑयल फील्ड्स पर अब ब्रिटिश कंपनीज को हम नहीं आने देंगे, तो इसीलिए अमेरिका ने 1953 में यहाँ तख्ता पलट कर दिया। तख्ता पलट करके इन्होंने अपने फेवरेबल लोगों को पावर में बिठा दिया और एंग्लो अमेरिकन ऑयल कंपनीज जो हैं इनके कॉन्ट्रैक्ट आने वाले कई सालों तक चलते रहे। इससे IRAN के लोग काफ़ी नाराज हो गए, यानी World War 2 ही नहीं बल्कि उसके बाद की जो घटनाएं हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और IRAN की साइकी के लिए, IRAN की हिस्ट्री के लिए वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये वाला जो तख्ता पलट का ऑपरेशन था इसको ऑपरेशन एजैक्स कहा जाता है। ये सीआईए और एमआई फाइव यानी कि यूएस और UK की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने मिलकर अंजाम दिया था। 1970s में IRAN में एक रेवोल्यूशन होता है, इस्लामिक रेवोल्यूशन ऑफ 1979। इसमें अल्टीमेटली शाह को देश छोड़ के जाना पड़ता है और यहाँ पर जो यूएस UK की ये ऑयल कंपनीज हैं इनको भी देश छोड़ के जाना पड़ता है। सारा ऑयल नेशनलाइज कर दिया गया। जो अभी सरकार वहाँ पर चल रही है वो पिछले 40 साल से यही थियोक्रेटिक रिजीम है और इसी सरकार के तहत अब वहाँ पर एंग्लो अमेरिकन ऑयल कंपनीज को अलाउ नहीं किया जाता है। तो अभी जब ये फोटो खिंचवाया गया तो IRAN के लोगों को एक तो इस बात पे गुस्सा आया कि यूएस अभी वहां पर ऑपरेट नहीं करता है, एम्बेसी नहीं है अमेरिका की तेहरान में, स्विट्जरलैंड के माध्यम से वो अपना डिप्लोमेटिक काम करते हैं। फिर भी अमेरिका की कुर्सी रखी गई, खाली रखी गई, उससे भी नाराजगी है। और दूसरी नाराजगी ये कि आप 1941 में जो हुआ था वो एक अलग ज़माना था, कॉलोनियल एम्पायर्स थे, आप उसको रेप्लिकेट करने की कोशिश अभी मत करो, उसको दोहराने की कोशिश मत करो। IRAN अब एक कमज़ोर देश नहीं है कि विदेशी ताकतें यहाँ पर IRAN का रुख तय करें, IRAN की सरकार का डायरेक्शन तय करें। तो इसीलिए इस कॉलोनियल हैंगओवर के कारण IRAN के लोगों को काफ़ी गुस्सा आ गया। और अभी उनको एक चीज़ का और मलाल है, IRAN न्यूक्लियर डील पर जो बाइडेन ने कहा था कि हम बातचीत करेंगे, लेकिन अभी तक वो फाइनलाइज नहीं हुई है। अभी भी वो IRAN न्यूक्लियर डील जो डोनाल्ड ट्रंप ने खत्म कर दी थी उस पर बातचीत जारी है। रशियन एम्बेसी ने हालांकि इस Photograph के बाद अगले दिन एक क्लैरिफिकेशन जारी किया। It is not an apology, it's just a clarification, सफाई दी है। इन्होंने ये कहा कि एम्बिगुअस रिएक्शन हमें लगा और हम ये साफ करना चाहते हैं कि Photograph बिल्कुल भी एंटी ईरानियन नहीं था, हम IRAN के प्रति काफ़ी फ्रेंडली हैं और हमारा मकसद बस यही था कि नाजी जर्मनी को हराने के लिए द्वितीय विश्व युद्ध में जो UK, सोवियत यूनियन और यूएस ने एक साथ होकर डिसीजंस लिए थे उसको हम फिर से याद करना चाहते थे। IRAN का हम बिल्कुल सम्मान करते हैं और IRAN के प्रति कोई दुर्भावना इस Photograph में नहीं दिखानी थी। लेकिन अभी देखो इस Photograph के अलावा कई चीज़ें पर्दे के पीछे भी चल रही हैं। पर्शियन गल्फ में कुछ ही हफ्ते पहले, दो हफ्ते पहले एक ऑयल टैंकर पर हमला किया गया था जिसमें एक UK के नागरिक की भी मृत्यु हो गई थी। IRAN पर इसका आरोप लगाया था UK और यूएसए दोनों ने, और इसके बाद दोनों के बीच में डिप्लोमेटिक रिश्ते थोड़े से अभी खिंचे हुए हैं, मतलब थोड़े से टेंशन है इन दोनों के बीच में। फाइनली मैं आपको एक छोटा सा ट्रिविया बताना चाहता हूँ। अगर आपने World War 2 की हिस्ट्री पढ़ी है तो आपको ये तो पता होगा कि तीन कॉन्फ्रेंसेस हुई थी। एक थी याल्टा में, तो पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी तेहरान में दिसंबर 1943, दूसरी हुई थी याल्टा में फरवरी 1945 जब वर्ल्ड वॉर खत्म होने ही वाला था, याल्टा क्रीमिया में स्थित है, और फाइनल कॉन्फ्रेंस हुई थी पॉट्सडैम में युद्ध खत्म होने के बाद। This was in July 1945, मतलब यूरोप में युद्ध खत्म हो चुका था। तो ये तीन कॉन्फ्रेंसेज है जिसमें ये तीनों नेता आपस में मिले थे। आपको ये जानकर काफी हैरानी होगी कि ये तीनों कॉन्फ्रेंसेस यूरेशिया में हुई थी, ऐसी जगह जहां पर जोसेफ स्टालिन ट्रेन या फिर सड़क मार्ग से पहुंच सकते थे, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि स्टालिन को उड़ने से डर लगता था, so he could not fly in an aeroplane, he had aviophobia.
तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग एक छोटा सा ट्रिविया है, याद रख सको तो रख लेना। एक आपके लिए एक ट्रिवियल सा क्वेश्चन भी है, अगर कोई फुटबॉल फैन है तो जवाब जरूर दें। एक ऐसे फुटबॉलर हैं जिन्होंने 2006 का चैंपियंस लीग फाइनल मिस कर दिया था बार्सिलोना और आर्सेनल के बीच में, क्योंकि उन्हें फ्लाइट से डर लगता था, तो उन्होंने मना कर दिया मैं जाऊंगा ही नहीं फाइनल में। अगर किसी को उस डच फुटबॉलर का नाम मालूम है तो कमेंट में लिखिएगा। लेक्चर का पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर भारत के बेस्ट एजुकेटर्स लाइव क्लासेस लेते हैं, बहुत सारी फ्री क्लासेस होती हैं, Special Classes, उन्हें आप देखिए। उसके अलावा प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है, दोनों ही सब्सक्रिप्शन में आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ करते हैं। याद रखिए कि ऑप्शनल की तैयारी भी यहाँ करवाई जाती है और अभी ऑप्शनल और जीएस का जो कंबाइंड कोर्स है उस पर बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है, 45% से भी ज़्यादा डिस्काउंट है। You can get it for 50,000 rupees only. इसमें ये कोड लगाएंगे तभी आपको वो 10% डिस्काउंट कंपोनेंट प्राप्त होगा। याद रखिए इस कोर्स में आपको क्लासेस, टेस्ट सीरीज, प्रिंटेड किताबें सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा। ऑप्शनल की क्लासेस, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी हमने इसमें शामिल कर दी है। ईएमआई पर भी आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। किताबें हिंदी या इंग्लिश जिसमें चाहें आप ले सकते हैं। कई नए ऑप्शनल बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं। कुछ और अट्रैक्टिव ऑफर्स भी हैं, मेंटोरशिप डेज और सीएसई अश्योर के तहत एक्सटेंडेड वैलिडिटी भी आपको मिल रही है। नए बैचेस 18 अगस्त से स्टार्ट होने वाले हैं। मिडिवल हिस्ट्री का मेरा कोर्स स्टार्ट हो रहा है 19 अगस्त से। 12 घंटे में पूरी मिडिवल हिस्ट्री हम पढ़ेंगे, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तमिल के बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं और 14 और 15 अगस्त को लगातार हम क्लासेस लेने वाले हैं इंडिया की इंडिपेंडेंस से रिलेटेड। तो आपको 14 अगस्त को 6 बजे मेरी क्लास है, उसको अटेंड करना है। ये क्लास Pathfinder पे नहीं, लेट्स क्रैक upsc चैनल पर होने वाली है। एक Special Class है, लिंक आपको टेलीग्राम चैनल्स में मिल जाएगा। और ये Special Classes होंगी जिसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल वाली क्लास मैं लेने वाला हूँ। So do tune in, combat में हिस्सा लीजिए, रविवार को स्कॉलरशिप जीतिए और फ्री टेस्ट सीरीज है, इनका भी फायदा उठाएं। Thank you very much, have a great day.